नमस्कार दोस्तों, आप सभी के Study for UPSC PCS में स्वागत है। आज तारीख है 27 सितंबर 2024 ईस्वी और आज का न्यूज़पेपर आर्टिकल डिस्कस करने वीडियो होगा। वीडियो में कई सारे टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे, पहले ही मैं बता देता हूँ। एनएसओ का एक सर्वेक्षण आया है जिसको हम लोग डिस्कस करेंगे। कल प्रधानमंत्री महोदय ने तीन नए सुपर कंप्यूटर का देश को समर्पित किया है, तो उसको देखेंगे और सुपर कंप्यूटिंग मिशन को भी हम लोग ज़रा समझेंगे। उसके अलावा ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट है, ईस्टर्न राजस्थान नहर परियोजना है, उसको भी देखेंगे हम लोग। और भी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां हम लोग डिटेल में समझेंगे और उसको पढ़ने की कोशिश भी करेंगे। आज 27 सितंबर है, अगर पहले का डेट रहता तो वो दो दिन बाद आपका एग्ज़ाम रहता 30 सितंबर को, लेकिन डेट आगे बढ़ गया है। आप ही मुझे बताइए, अगर 30 सितंबर को एग्ज़ाम हो जाता आपका तो कितने आपकी तैयारी थी, है ना? तो ये चीज़ देखना पड़ेगा आपको। 17 नवंबर को आपका एग्ज़ाम होगा, ये चीज़ तय मानकर चलिएगा और पढ़िएगा अच्छे से। कंटेंट वाले वीडियोज़ को ज़्यादा देखिएगा, ज़्यादा पढ़ने पर ध्यान दीजिएगा। अंतिम समय में जो सब्जेक्ट आपके मजबूत हैं उनको तो ध्यान देना ही है, साथ में जो पार्ट वीक रह गया है आपका, जैसे साइंस का पार्ट है, कई सारे बच्चों को दिक्कत आती है, या फिर ज्योग्राफी के हिस्सों में दिक्कत आती है, उस पर भी थोड़ा सा ध्यान दे सकते हैं आप अलग से एमसीक्यू प्रैक्टिस के द्वारा। ओके, देखिए हेडलाइन क्या है। हेडलाइन तो है चाइना ने कंफर्म किया है कि भारत के साथ में एलएसी को लेकर बातचीत चल रही है और कई सारे चीज़ों पर प्रोग्रेस हुआ है और धीरे धीरे करके दोनों देश डी एस्केलेट कर रहे हैं, दोनों देश पीछे आ रहे हैं, उनकी सेनाएं पीछे आ रही हैं। उसके अलावा पहली बार एर्दोगान ने, एर्दोगान जो हैं तुर्की के राष्ट्रपति, उन्होंने अपने यूएन के भाषण में कश्मीर का जिक्र नहीं किया है। नहीं तो 2019 से अब तक उन्होंने कोई ऐसा भाषण नहीं था जिसमें उन्होंने कश्मीर का जिक्र नहीं किया हो यूनाइटेड नेशन में। पहली बार उन्होंने कश्मीर का जिक्र नहीं किया है, तो इसके कुछ मायने लगाए जा रहे हैं। अगर वो मायने आगे बढ़े तो हम लोग उस मायने को भी डिस्कस कर लेंगे। तुर्की पाकिस्तान का बहुत ही अच्छा रिलेशन है, बहुत ही अच्छा रिलेशन रहा है, लेकिन हाल के कुछ दिनों में खटास देखी गई है। भारत के साथ अच्छे रिलेशन हुए हैं तुर्की के। डिटेल में समझेंगे हम इन सभी चीज़ों को, लेकिन सबसे पहले एनएसओ का सर्वेक्षण जरा देखते हैं। उस सर्वेक्षण से पीटी मेंस में सवाल पूछे जा सकते हैं, या तो आप उसको रेफरेंस के तौर पर उपयोग कर सकते हैं अपने उत्तर लेखन में। जरा सर्वेक्षण को डिटेल में समझेंगे, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। ओके, एक चीज़ और है कि 71 BPSC को लेकर अपना आंसर राइटिंग का ग्रुप चल रहा है, जिसमें अब फ्राइडे को करंट अफेयर आधारित सवाल दिए जाएंगे। बाकी मंडे टू थर्सडे जो है ये जीएस के सवाल होंगे। फ्राइडे को करंट अफेयर आधारित सवाल मैं दूंगा लिखने के लिए, और सैटरडे को आपको निबंध मिलेगा। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं इकहत्तर BPSC Answer writing को लेकर तो जुड़िएगा, ताकि आपका उत्तर लेखन अच्छा हो जाए।
डिटेल में लिखना सीख जाएं आप। ये बहुत ही बेसिक चीज़ होता है। अक्सर हमारे बीच में जो बच्चे होते हैं BPSC को लेकर, उनके बीच में इस चीज़ की कमी होती है। वो केवल पीटी की ही तैयारी पर ध्यान केंद्रित करते रह जाते हैं। जुड़ना हो तो बताइएगा, व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर दिया हुआ है, टेलीग्राम पर भी आप मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, फेसबुक कहीं पर भी मैसेज कीजिए, मैं आपको ऐड कर दूंगा। चलिए ज़रा न्यूज़ को शुरू करते हैं। आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण PLFS, ये भी ध्यान रखिएगा। कल मैंने रात को ग्रुप में, अपना डिस्कशन ग्रुप है, उसमें MCQ कुछ डाले थे, पोल बनाकर कुछ MCQ डाले थे। मैक्सिमम सवाल में 50% से ज़्यादा लोगों ने गलत ही आंसर दिया। जो चार दिन पाँच दिन पहले का पढ़ाया हुआ करंट है, अगर आप उससे भी गलत कर रहे हैं अपने आंसर्स को, तो एग्ज़ाम में तो भगवान ही फिर भरोसा होगा आपका, भाई वही आपको बचा पाएगा। एग्ज़ाम में तो एक साल पहले का भी करंट पूछा जाएगा, छः महीने पहले का भी करंट पूछा जाएगा। पढ़ना ज़्यादा मायने नहीं रखता है। मायने क्या रखता है कि जो आपने पढ़ा उसको कितनी बार पढ़ा, रिवीजन कितनी बार किया है। वो अगर नहीं किया है आपने तो उसका भुगतान आपको करना पड़ता है। देखिए क्या है ये, हाल ही में राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय NSO, किसके द्वारा? NSO के द्वारा वार्षिक आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण वार्षिक हर वर्ष जारी किया जाता है, तेईस चौबीस जारी की गई, जिसमें दिखाया गया है कि बेरोजगारी दर तीन दशमलव दो परसेंट पर स्थिर है। इसे पर्याप्त औपचारिक रोजगार सृजन करने में असमर्थता को लेकर चिंता जताई गई है। ये बताया गया कि जितना रोजगार की मांग है उतना रोजगार क्रिएट नहीं हो पा रहा है। PLFS report तेईस चौबीस की मुख्य विशेषताएं क्या हैं, यहाँ से देखिएगा ध्यानपूर्वक एक पॉइंट को। स्थिर बेरोजगारी दर है, बेरोजगारी का दर स्थिर है, अपरिवर्तित है, कम नहीं हो रहा है देश में। दो हज़ार सत्रह अठारह में PLFS की स्थापना के बाद से ऐसा पहली बार हुआ है कि बेरोजगारी दर में साल दर साल गिरावट नहीं देखी गई है। दो हज़ार सत्रह अठारह से आवधिक सर्वेक्षण को शुरू किया गया है। श्रमबल भागीदारी दर राष्ट्रीय स्तर पर LFPR में उल्लेखनीय वृद्धि देखी गई है। दो हज़ार बाईस तेईस में संतावन दशमलव नौ परसेंट से बढ़कर श्रमदल भागीदारी जो है साठ दशमलव एक परसेंट पर पहुंच गई है। ग्रामीण जो श्रमदल भागीदारी है वो तिरसठ परसेंट हो गया है, जबकि शहरी में बढ़कर ये बावन परसेंट हो गया। दर्शाता है कि अधिक लोग ग्रामीण क्षेत्रों में काम रोजगार की तलाश कर रहे हैं। संभवतः महामारी के दौरान उसके बाद रिवर्स माइग्रेशन या सीमित शहरी नौकरी के अवसरों के कारण से क्या हो गया है कि ग्रामीण क्षेत्र में रोजगार की तलाश ज़्यादा कर रहे हैं। एक शब्द यहाँ पर यूज किया गया है रिवर्स माइग्रेशन। रिवर्स माइग्रेशन का मतलब होता है कि माइग्रेशन जैसे गांव से शहर की तरफ होता है, तो रिवर्स माइग्रेशन शहर से गांव की तरफ में होता है। कोरोना पीरियड महामारी के दौरान रिवर्स माइग्रेशन देखा गया था और भी कई कारकों से रिवर्स माइग्रेशन देखा जाता है, जहाँ पर क्या होता है कि लोग शहर से गांव वापस चले जाते हैं और वहाँ पर जाकर रोजगार वगैरह की तलाश करते हैं। किसी भी आबादी में L P F, L F P R कामगार या काम की तलाश करने वाले व्यक्तियों को प्रतिशत के रूप में दर्शाता है। किसी भी आबादी में कितने लोग कामगार हैं या काम की तलाश कर रहे हैं उसको दर्शाता है क्या, LFPR।
श्रमिक जनसंख्या अनुपात डब्ल्यू पी आर में वृद्धि की प्रवृत्ति, सत्रह तेईस चौबीस में डब्ल्यू पी आर अंठावन दशमलव दो परसेंट थी। पुरुष महिलाओं में यह क्रमशः पुरुष में छिहत्तर परसेंट, महिलाओं में चालीस दशमलव तीन परसेंट है। डब्ल्यू पी आर को जनसंख्या में नियोजित व्यक्तियों के प्रतिशत के रूप में परिभाषित किया जाता है कि कितने लोग रोजगार में हैं उसके रूप में परिभाषित किया जाता है। नौकरी गुणवत्ता मामूली सुधार हुआ है, ऐसा इस सर्वेक्षण भारत सरकार कह रही है। ये सर्वेक्षण भारत सरकार का है तो इससे ज़्यादा प्रमाणिक स्रोत आपके लिए होना ही नहीं चाहिए रेफरेंस के लिए। बेरोजगारी वगैरह पर आंसर राइटिंग करने के लिए सबसे शानदार ये रेफरेंस होता है, इसीलिए पढ़ा रहा हूँ आपको। नौकरी गुणवत्ता मामूली सुधार हुआ है। वेतन भोगी या नियमित वेतन पाले श्रमिकों की हिस्सेदारी जीरो दशमलव आठ प्रतिशत अंक बढ़कर दो इक्कीस दशमलव सात परसेंट हो गई है। शहरी और ग्रामीण विचलन, ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी दर में मामूली वृद्धि देखी गई है। बाईस तेईस में दो दशमलव चार परसेंट बढ़कर तेईस चौबीस में दो दशमलव पाँच परसेंट हो गई है। इसके विपरीत शहरी बेरोजगारी दर में सुधार हुआ है, जो पाँच दशमलव चार परसेंट से घटकर पाँच दशमलव एक परसेंट हो गया है, अकॉर्डिंग टू भारत सरकार। ओके, हालांकि कई सारे लोग बोलते हैं बेरोजगारी बढ़ी है, लेकिन यहाँ पर सरकार कह रही है कि कुछ शहरी क्षेत्रों में सुधार हुआ है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों में बेरोजगारी बढ़ गई है। लैंगिक असमानता, महिलाओं के लिए बेरोजगारी दर बढ़कर तीन दशमलव दो परसेंट हो गई है। सत्र बाईस तेईस में दो दशमलव नौ परसेंट था ये, जबकि पुरुषों के लिए तीन दशमलव तीन परसेंट से थोड़ी कम होकर तीन दशमलव दो परसेंट हो गई है। यानी कि महिलाओं को रोजगार मिलना और भी ज़्यादा कठिन होता है भारत में। स्वरोजगार और अवैतनिक कार्यों में वृद्धि हुई है। अवैतनिक घरेलू कार्य और छोटे व्यवसाय सहित स्वरोजगार में संलग्न लोगों की हिस्सेदारी बाईस तेईस में संतावन दशमलव तीन परसेंट से बढ़कर अंठावन दशमलव चार परसेंट हो गई है। या अपने रोजगार करने वाले या अवैतनिक बिना वेतन के काम करने वाले लोग जो होते हैं उनकी संख्या बढ़ गई है, उनकी संख्या बढ़ गई है। रोजगार में उपक्रम संबंधी उद्यम और अनिश्चित अनौपचारिक कार्य दोनों शामिल हैं, जिससे नौकरी गुणवत्ता का मिश्रित संकेतक बन जाता है। अच्छे रोजगार सृजित करने में चुनौतियां उत्पन्न हो रही है। पर्याप्त अच्छे रोजगार सृजन करने में अर्थव्यवस्था की असमर्थता कारण अधिक लोग स्वरोजगार के विकल्प की तलाश कर रहे हैं। स्वरोजगार पर लोग ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, क्यों? क्योंकि नौकरी अच्छी नहीं मिल पा रही है। हाईली स्किल्ड लोग भी बेरोजगार हो रहे हैं देश में। आईआईटी बॉम्बे और आईआईटी दिल्ली यहाँ से तीस हज़ार का पैकेज लगा है। आईआईटी पास करके आईआईटी बॉम्बे के लिए उसका हज़ार में रैंक चाहिए जेई में, वो पास करके वो गया हुआ तीस हज़ार की नौकरी के लिए। आप ज़रा सोचिए। तो इसलिए लोग क्या कर रहे हैं, स्वरोजगार, अपने स्टार्टअप, अपना काम, इस चीज़ की तलाश ज़्यादा कर रहे हैं।
महामारी से पहले की तुलना में वेतन भोगी रोजगार का प्रतिशत अभी भी बहुत कम है, जो औपचारिक व अस्थायी रोजगार स्थापित करने की चुनौती को रेखांकित करता है। महामारी से पहले वेतन भोगी रोजगार अधिक थे, अब वेतन भोगी रोजगार कम हो गया है। भारत सरकार ने भी स्वीकारा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कारण से रोजगार में कटौती देखी जा रही है। रिलायंस ने न्यूज़ में कहीं नहीं बना, छोटे-छोटे प्रिंट मीडिया में छपे थे, टीवी पर कहीं नहीं दिखाया गया और बड़े स्तर पर हेडलाइन नहीं बनाया। रिलायंस ने चालीस हज़ार लोगों की छंटनी की है पिछले दो महीनों में। चालीस हज़ार लोगों की छंटनी की है रिलायंस कंपनी पिछले दो तीन महीनों में। क्यों भाई? तो टेक्नोलॉजी परिवर्तन का उसने नाम दिया था। इंटेल और डेल जैसी कंपनियों ने चालीस चालीस पचास पचास हज़ार लोगों को हटाया है नौकरी से। इंटेल और डेल में काम करने वाले लोग कौन से होंगे? हाईली क्वालिफाइड इंजीनियर्स होंगे जिनको हटाया गया है एआई के कारण से। इसी प्रकार के बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर कंपनियों में भी देखा गया है कि तकनीक के परिवर्तन के कारण से भी बेरोजगारी दर जो है वो प्रभावित हो रही है। और आपको अगर bpsc में नहीं मिला रोज़गार तो फिर आपका क्या होगा? यहाँ पर देखिए क्या है, ये दिखाया गया है एक चार्ट बनाकर बड़ा ही सुंदर सा। पीएलएफएस रिपोर्ट के संदर्भ मुख्य तथ्य क्या है, अब ये रिपोर्ट कैसे जारी किया जाता है, कौन प्रकाशित करता है, जरा इस चीज़ को समझ लेते हैं। यह भारत में रोजगार और बेरोजगारी की स्थिति का आकलन करने के लिए सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के तहत एनएसओ द्वारा आयोजित किया जाता है। मंत्रालय पता चल गया। इसे राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण कार्यालय एनएसएसओ द्वारा किए गए पूर्व श्रम बल सर्वेक्षण की कमियों को दूर करने के लिए विकसित किया गया था। पीएलएफएस के दो प्राथमिक उद्देश्य होते हैं। पहला उद्देश्य क्या होता है? पहला उद्देश्य वर्तमान साप्ताहिक स्थिति उपागम का प्रयोग करके शहरी क्षेत्र के लिए लघु अंतरण प्रत्येक तीन माह पर श्रम बल भागीदारी रोजगार की स्थिति गतिशीलता का आकलन करना, शहरी क्षेत्र के लिए प्रति तीन माह पर। दूसरा क्या है? सीडब्ल्यूसी मानदंडों का प्रयोग करके ग्रामीण और शहरी दोनों क्षेत्र के लिए श्रम बल गणना का आकलन करना, ये दो मुख्य इसके काम रखे गए हैं। प्रतिदर्श डिजाइन और डेटा संग्रहण में नवाचार, पीएलएफएस ने एनएसएसओ द्वारा किए गए पिछले पंचवर्षीय सर्वेक्षण की तुलना में प्रतिदर्शन डिजाइन और जांच अनुसूची की संरचना में भी परिवर्तन किया है, ताकि हम क्या कर सकें, नए समय के हिसाब से जो पैरामीटर चेंज हो रहे हैं बेरोजगारी में या रोजगार में, श्रम बल सर्वेक्षण में, हम उन चीज़ों को इंक्लूड करके नए तरीके से रिपोर्ट जारी कर सकें। पीएलएफएस में अतिरिक्त डेटा भी शामिल किया गया, जैसे काम किए गए घंटों की संख्या, एनएसएसओ के पूर्ववर्ती पंचवर्षीय दौरों में, पंचवर्षीय जो दौरा होता था इसका सर्वेक्षण होता था दरअसल में एनएसएसओ का, उसमें ये चीज़ संग्रह नहीं किया जा सकता था। अब आपसे अगर मान लीजिए बहुत ही कठिन सवाल बनाना होगा तो ये अंतर पूछ लेगा कि एनएसएसओ जब रिपोर्ट जारी करती थी उसमें और एनएसओ अगर रिपोर्ट जारी करती है तो उसमें, इन दोनों में क्या अंतर है। सबसे कठिन सवाल बनाना होगा तो पीटी में यही पूछ लेगा आपसे। नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं, सुपर कंप्यूटर वाला जो देश को समर्पित किया प्रधानमंत्री जी ने, जरा उस न्यूज़ को पहले देख लेते हैं, फिर यहाँ से पीआईबी का हम लोग अध्ययन करेंगे। फिर नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन।
इसको भी ज़रा देखेंगे हम लोग, बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्यों इंपॉर्टेंट है, सुपर कंप्यूटर हमारे लिए क्यों आवश्यक है? मान लीजिए आपसे यही पूछ ले, मैंने जी एस टू के आंसर राइटिंग के दौरान साइंस एंड टेक के लिए सुपर कंप्यूटिंग मिशन का उत्तर लेखन करवाया था बच्चों से, तो उस दौरान उन्होंने लिखा था। आपसे अगर मैं ये पूछ लूँ कि सुपर कंप्यूटर की आवश्यकता क्यों पड़ती है, तो आप क्या बोलोगे? एग्जाम में ही ये पूछ ले तो पीटी में ही पूछ ले, एप्लीकेशन तो पूछे ही जाते हैं, तो वहाँ पर आप क्या बताएंगे, क्या क्या आवश्यकता पड़ती है? तो ज़रा इसको भी हम लोग समझेंगे, लेकिन पहले न्यूज़ देखिए। क्या देखिए न्यूज़ क्या था कि PM dedicate three new super computer to nation, राष्ट्र को तीन नए सुपर कंप्यूटर जो हैं वो प्रधानमंत्री महोदय ने समर्पित किया है और वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा किया है। ये भी ध्यान रखिएगा, वीसी के द्वारा किया है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा ही किया है, कोई वो फिजिकली कहीं पर विजिट करने नहीं गए थे। और इसके बाद उन्होंने कई सारे तरह की बातचीत की है, ज़रा इसको भी हम लोग देखेंगे और समझेंगे कि क्या-क्या इसमें कहा गया है, नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन क्या है और इस समर्पण का क्या तात्पर्य बनता है। इसमें यह भी एक चीज़ कहा गया है, ध्यानपूर्वक सुनिएगा, उसके बाद मैं आपको पीआईबी के न्यूज़ पर ले जाऊंगा कि वर्तमान में हम जो वेदर का प्रेडिक्शन कर पाते हैं ना, फॉरकास्ट, वेदर फॉरकास्ट का प्रेडिक्शन होता है, इसका मतलब क्या है कि भाई कैसा होगा, भविष्यवाणी हम करते हैं ना कि कहाँ का वेदर कितना जल्दी चेंज होने वाला है, वर्षा कब होगी, ये सब चीज़ें। तो अभी जो हमारा रेंज है वो 12 किलोमीटर का है। कितना है कि हम 12 किलोमीटर के क्षेत्रों के लिए ये डिसाइड कर पाते हैं कि भाई इस एरिया में भी बारिश होने वाली है या क्या कंडीशन बनने वाला है। इस तरह के सुपर कंप्यूटर बनाए गए हैं, इसके उपयोग के द्वारा हम इसको और भी ज़्यादा मिनिमाइज़ कर पाएंगे। छः किलोमीटर के एरिया में तक हम बता पाएंगे, इतने न्यून स्तर पर हम बता पाएंगे कि इस एरिया में वेदर का क्या कंडीशन बनने वाला है। सुपर कंप्यूटर के बहुत सारे यूज होते हैं, जिनमें से सबसे प्रमुख यूज जो होता है वो कहाँ पर होता है बंधुओं, तो वो होता है आपका वेदर प्रेडिक्शन में। जलवायु परिवर्तन से लेकर और मौसम के परिवर्तन तक में सुपर कंप्यूटर हमारी मदद करते हैं चीज़ों को एनालाइज करके, डेटा को एनालाइज करके प्रेडिक्शन करने में कि कहीं पर क्या होगा, कैसा वेदर रहने वाला है। इससे हमें डिजास्टर मैनेजमेंट में मदद मिलती है, डायरेक्ट लोगों की हम जान बचा पाते हैं। आप जो सुनते हैं कि चक्रवात आने वाला है, चक्रवात किन किन जगहों से टकराएगा, कितनी हवा के स्पीड होगी, ये सब कैसे पहले ही हमें पता चल जाता है। ये चक्रवात बनने से पहले ही हमें कैसे अंदाज़ा हो जाता है कि आने वाले कुछ समय में यहाँ पर चक्रवात बनेगा। तो ये सारा काम सुपर कंप्यूटर के द्वारा ही किया जाता है। अब आपको समझ में आया, जैसे आईआईटीएम पुणे जो है भारत का एक इंस्टीट्यूट है, वहाँ पर ग्यारह दशमलव सात सात पेटा फ्लॉप कैपेसिटी का कंप्यूटर लगा हुआ है, सुपर कंप्यूटर, जो आने वाले समय में प्रेडिक्शन को और भी ज़्यादा न्यून स्तर तक ले आएगा। छः किलोमीटर के रेडियस तक में हम प्रेडिक्शन कर पाएंगे कि यहाँ पर किस प्रकार का मौसम होने वाला है। ये मैंने आपको एक उपयोग समझाया है। मान लीजिए आपसे एग्जाम में शॉर्ट आंसर में पूछता है, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से समझिएगा कि राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन क्या है और सुपर कंप्यूटर का हमारे डे टू डे लाइफ में उपयोग नहीं होते हुए भी भारत सरकार इसके उपयोग को लेकर क्यों इतना उत्साहित रहती, क्यों इतना ज़्यादा पैसे खर्चा करती है। आपके और हमारे जीवन में डे टू डे तो इसका उपयोग नहीं होता है, लेकिन सरकारें इसका उपयोग करती हैं। किन किन चीज़ों में करती हैं? तो आर एंड डी में करती है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में करती है, वेदर प्रिडिक्शन को लेकर करती है, देश की रक्षा सुरक्षा चीज़ों को लेकर करती है, बड़े-बड़े डेटा संग्रहण को लेकर करती है। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जहां पर सुपर कंप्यूटर की आवश्यकता पड़ती है। तो ज़रा देखते हैं कि राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन क्या है और मोदी जी ने कल क्या-क्या किया है, इस चीज़ को भी देखते हैं। देखिए, दरअसल मोदी जी जाने वाले थे पूना और वहाँ पर जाके ही इसका उद्घाटन करने वाले थे, लेकिन ख़राब वेदर के कारण वो नहीं जा पाए। मौसम और जलवायु अनुसंधान के लिए तैयार हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटर एचपीसी प्रणाली का उद्घाटन किया गया है। परम रुद्र सुपर कंप्यूटर एचपीसी प्रणाली के साथ भारत कंप्यूटिंग में आत्मनिर्भरता और विज्ञान और प्रौद्योगिकी के नवाचार को बढ़ावा देने की दिशा में महत्वपूर्ण कदम उठा रहा है। तीन सुपर कंप्यूटर भौतिकी से लेकर पृथ्वी विज्ञान, ब्रह्मांड विज्ञान तक उन्नत अनुसंधान में हमारी मदद करेगा। यानी कि पृथ्वी को समझना, जलवायु को समझना और उसके साथ साथ स्पेस में भी हमारी मदद करेगा। कंप्यूटिंग क्षमता आज डिजिटल क्रांति के इस युग में राष्ट्रीय क्षमता का पर्याय बन रही है। शोध के माध्यम से आत्मनिर्भरता, आत्मनिर्भरता के लिए विज्ञान हमारा मंत्र बन गया है। इस तरीके की चीज़ आपसे पूछी जा सकती है निबंध में। निबंध में मान लीजिए यही पूछे कि आत्मनिर्भरता के लिए विज्ञान हमारा मंत्र है या आत्मनिर्भरता के लिए विज्ञान अति आवश्यक है, तो आप उस पर निबंध क्या लिख पाएंगे? निबंध का ही टॉपिक हो जाएगा ये कि आत्मनिर्भरता हासिल करने के लिए साइंस कितना ज़रूरी है। ये निबंध का शानदार टॉपिक हो गया, पूछा जा सकता है आपसे। विज्ञान का महत्व केवल आविष्कार और विकास में नहीं है, बल्कि अंतिम व्यक्ति की आकांक्षाओं को पूरा करने में भी है। प्रधानमंत्री जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 130 करोड़ रुपए की लागत से तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटर राष्ट्र को समर्पित किए हैं। तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटर राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत स्वदेशी रूप से विकसित, इसी मिशन के तहत बनाया गया है और इंडिजिनस है, देश में ही बनाया है हमने इसको। इन सुपर कंप्यूटरों को अग्रणी वैज्ञानिक अनुसंधान को सुविधाजनक बनाने के लिए पूना, दिल्ली और कोलकाता में तैनात किया गया है। देश के तीन शहरों में इसको लगाया जाएगा, एक पुणे में, एक दिल्ली में और एक कोलकाता में लगाया जाएगा। प्रधानमंत्री जी ने मौसम और जलवायु अनुसंधान के लिए तैयार एक हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग प्रणाली का भी उद्घाटन किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री जी ने कहा कि आज का दिन जो है वो प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में एक बड़ी उपलब्धि है। ठीक है, ये सब तो उनके भाषण के अंग हो गए, इस पर हमें ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। उन्होंने मौसम और जलवायु अनुसंधान के लिए तैयार हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग एचपीसी प्रणाली अर्का और अरुणिका, ये क्या है? तो जलवायु अनुसंधान के लिए तैयार हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग है ये, तो एचपीसी इसको कहा जाता है, हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटिंग। कंप्यूटिंग का मतलब होता है संगणना, ठीक है, कंप्यूटर का मतलब होता है संगणनक, संगणनक होता है उसका मतलब। ठीक है, अर्का और अरुणिका हाल ही में चर्चा में है। ये क्या है? तो हाई परफॉर्मिंग कंप्यूटिंग के लिए सिस्टम है जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री महोदय ने किया है। ये क्या कर सकते हैं? जलवायु और मौसम को लेकर प्रेडिक्शन को और भी ज़्यादा न्यून कर सकते हैं, सूक्ष्म कर सकते हैं। प्रधानमंत्री ने पूरे वैज्ञानिक समुदाय, इंजीनियर सभी को शुभकामनाएं दी। तीसरे कार्यकाल की शुरुआत में युवाओं को 100 दिनों के अलावा 25 अतिरिक्त दिन दिए जाने को याद करते हुए तीन परम रुद्र सुपर कंप्यूटर देश के युवाओं को समर्पित किया है। उन्होंने कहा कि ये सुपर कंप्यूटर देश के युवा वैज्ञानिकों को ऐसी बहुत सारी चीज़ें उन्होंने भाषण में कहा है। हमें इन सब चीज़ों पर ध्यान देने की बात नहीं है। हमें क्या क्या ध्यान रखना है? डिजिटल क्रांति, इंडस्ट्री 4.0, ये सब चीज़ों में हमें क्या मिलेगा? मदद मिलेगा। क्या क्या मिला इस टॉपिक से? तो अभी एक बाकी है इसमें। क्या बाकी है? राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन बाकी है समझना। कब शुरू किया गया था ये राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन? देखिए ज़रा कब शुरू किया गया था। ऊपर मैंने अरुणा, अर्का सब बता दिया आपको कौन कौन से थे भाई। अर्का और अरुणिका, ये ध्यान में रखिएगा, ये दो प्रणाली हैं जो क्या करेंगे भाई, मौसम को लेकर हमारी सटीकता को बढ़ाएंगे। तीन नए सुपर कंप्यूटर क्या है? रुद्र, परम रुद्र सुपर कंप्यूटर की तीन हैं, तीन कंप्यूटर हैं जिसका नाम क्या है? परम रुद्र। परम रुद्र सुपर कंप्यूटर है। इसका तीन बनाया गया है सिस्टम, एक दिल्ली के लिए, कोलकाता के लिए, एक पूना के लिए। ठीक है, और अर्का और अरुणिका ये क्या है? तो ये एचपीसी है, प्रणाली है, एचपीसी सिस्टम है जो हमारे जलवायु अनुसंधान के लिए मदद करेगा। ओके, अब आ जाइए राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन पर। 2015 में सात वर्षों की अवधि के लिए 15 से 22 के लिए 4500 करोड़ रुपए का अनुमानित लागत से राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन की शुरुआत हुई थी 2015 में। इस मिशन के अंतर्गत 70 से अधिक उच्च प्रदर्शन वाले सुपर कंप्यूटर के माध्यम से एक विशाल सुपर कंप्यूटिंग ग्रिड स्थापित करना था देश में। देश में ग्रिड स्थापित करना था। यूपीएससी मेंस में पूछ चुका है इस चीज़ को, राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन को। जिस साल आया था उसी साल पूछा था उसने। राष्ट्रीय शैक्षणिक संस्थान और आर एन डी संस्थानों को सशक्त बनाने की परिकल्पना की गई थी। एनकेएन परियोजना का उद्देश्य एक मजबूत भारतीय नेटवर्क स्थापित करना था जो सुरक्षित विश्वसनीय कनेक्टिविटी प्रदान करने में सक्षम हो। इस मिशन या मिशन सरकार के digital India, make in India दृष्टिकोण का समर्थन करता है। मिशन को संयुक्त रूप से विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग और इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, दो मंत्रालय इसमें शामिल हैं। कौन कौन से बंधुओं? तो एक तो हो गया आपका department of science and technology और एक है मिनिस्ट्री ऑफ आईटी इंफॉर्मेशन जो है उसको शामिल किया गया था। इसे centre for development of advance computing C DAC Pune और आईआईएससी बेंगलुरु द्वारा कार्यान्वित किया जा रहा था। अब दो इसमें साइंटिफिक सोसाइटी कौन से शामिल हो गए भाई? तो एक सी डेक जो है जिसका काम काम ही है एडवांस कंप्यूटिंग को लेकर, और एक इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो बेंगलुरु है उसको शामिल किया गया था। तीन चरण में योजनाएं थी। इसमें सुपर कंप्यूटर को असेंबल करना शामिल था पहला चरण, दूसरा है देश के भीतर कुछ घटकों का निर्माण पर विचार करना था, तीसरा इसके अंतर्गत सुपर कंप्यूटर भारत द्वारा डिजाइन किया गया है।
यह पायलट सिस्टम में रुद्र नामक एक स्वदेशी रूप से विकसित सर्वर प्लेटफॉर्म का परीक्षण किया जा रहा है, जिसमें त्रिनेत्र नामक इंटरनोड संचार भी विकसित किया गया था। ये सब हम इसलिए कर रहे थे ताकि हम देश में कम्युनिकेशन को लेकर, देश में कंप्यूटिंग को लेकर, वेदर प्रेडिक्शन को लेकर, आर एन डी को लेकर, या हमारे जो अच्छे अच्छे शैक्षणिक इंस्टीट्यूट हैं, आईआईटी हो गए, उन सभी जगहों पर सुपर कंप्यूटर हमारे आत्मनिर्भर हों, हमारे अपने द्वारा बनाए गए हों, कहीं बाहर से हमें एक्सपोर्ट करके ना लाना पड़े। सुपर कंप्यूटर क्या होता है बंधुओं, ये आपसे पीटी में पूछा जा सकता है, साइंस एंड टेक में छोटा सा। एक ऐसा कंप्यूटर होता है जो वर्तमान में किसी कंप्यूटर की उच्चतम परिचालन दर के आसपास या उसके अधिक गति करता है। मतलब जो सामान्य नॉर्मल पीसी होता है, जो आप होम में यूज करते हैं, जो घर में या ऑफिस यूज करते हैं, वो, वो जितना गणना 10 साल में करेगा, जितना कैलकुलेशन 10 साल में करेगा, एक सुपर कंप्यूटर उसको विद इन सेकेंड करती है। ठीक है, एक सुपर कंप्यूटर जितना गणना 100 सालों में करेगा, एक क्वांटम कंप्यूटर उसको कुछ सेकंड में करती है। तो क्वांटम कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर से भी आगे की चीज़ है, जिसके डेवलपमेंट के लिए भी हम काम कर रहे हैं। ठीक है, पेटाफ्लॉप एक सुपर कंप्यूटर की प्रसंस्करण गति का माप है। स्पीड का माप क्या होता है, पेटाफ्लॉप में निकालते हैं हम लोग। इसे प्रति सेकंड 1000 ट्रिलियन या फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशन के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशन प्रति सेकंड का उपयोग आमतौर पर कंप्यूटर प्रोसेसर के प्रदर्शन को मापने के लिए किया जाता है। अगर आपने कंप्यूटर खरीदा होगा, लैपटॉप भी खरीदा होगा, तो उसमें देखेंगे आप स्पीड लिखा रहता है, जैसे 4 गीगा हर्ज रहता है, फोर, फाइव गीगा हर्ज तक रहता है। I seven, I seven, Intel I seven thirteen gen में है शायद, फोर पॉइंट समथिंग गीगा हर्ज तक का स्पीड दिया है, जो बहुत ही शानदार होता है। लेकिन उसमें रैम भी चाहिए उसी तरह का, और एस एस डी भी चाहिए। तो अगर आपने लैपटॉप कंप्यूटर ख़रीदा होगा तो छोटी-छोटी चीज़ आपको पता होगा। तो ये आ, क्या कि किस लिए उपयोग किया था, ये सुपर कंप्यूटर के स्पीड जब हमें गिनना होता है तो आप हम पेटा फ्लॉप यूनिट का उपयोग करते हैं, क्योंकि वो बहुत आगे का यूनिट होता है, बहुत ही बड़े स्तर की गणना होती है। फ्लोटिंग पॉइंट एनकोडिंग का उपयोग करके बहुत लंबी संख्याओं को अपेक्षाकृत आसानी से नियंत्रित किया जा सकता है। इसका उपयोग सामान्यतः ऐसे वैज्ञानिक या अभियांत्रिकी अनुप्रयोग हेतु किया जाता है जो बृहद डेटाबेस के नियंत्रण अथवा बड़ी मात्रा में संगणनात्मक या दोनों कार्यों में संलग्न होते हैं, जहां पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम हो, बहुत ही बड़े स्तर पर डेटा को संग्रह करना हो या फिर उसको लेकर कैलकुलेशन करना हो, तो वहाँ पर सुपर कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। आप अपने घर में उपयोग नहीं कर सकते हैं इसका। जैसे मौसम पूर्वानुमान उपयोग देखिए यहाँ पर, जलवायु मॉडलिंग, बायोलॉजी, परमाणु ऊर्जा सिमुलेशन, बिग डेटा विश्लेषण, आपदा सिमुलेशन और प्रबंधन इत्यादि में इसका उपयोग किया जाता है। विश्व स्तर पर चीन के पास सर्वाधिक सुपर कंप्यूटर है, यह दुनिया में शीर्ष स्थान पर है। इसके बाद America, Japan, France, Germany, Netherland, Ireland, UK और किंगडम, यूनाइटेड किंगडम का नाम आता है।
एक वेबसाइट है फाइव हंड्रेड सुपर कंप्यूटर करके एक वेबसाइट है, जहाँ पर हमेशा रियल टाइम अपडेट होता रहता है कि किस देश की क्या रैंकिंग है, किस देश के पास में कितने सुपर कंप्यूटर हैं, उस आधार पर रियल टाइम पर वो अपडेट करते रहते हैं। भारत का पहला सुपर कंप्यूटर परम 8000 था। क्या नाम था इसका? परम 8000। परम सिवाय स्वदेशी रूप से असेंबल किया गया पहला सुपर कंप्यूटर आईआईटी बीएचयू में स्थापित किया गया था। इसके बाद आईआईटी खड़गपुर, आईआईएसईआर पुणे और जेएनसीएएसआर बेंगलुरु, आईआईटी कानपुर में क्रमशः परम शक्ति, परम ब्रह्म और परम युक्त परम संगणना को स्थापित किया गया है। और अभी रुद्र को स्थापित कहाँ पर किया गया है? तो दिल्ली, बम्बई, दिल्ली, पूना और कोलकाता में स्थापित किया जाएगा। ध्यान में रखिएगा इस टॉपिक को। नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। ताइवान जल डमरू मध्य चर्चा में है। क्यों चर्चा में है? क्योंकि जापान ने वो किया है जो उसको बहुत पहले करना चाहिए था। देखिए जरा उस न्यूज़ को क्या है। देखिए क्या है न्यूज़ कि message to China as Japan destroyer sails via Taiwan Strait for the first time. इसमें ये कहा गया है कि जापान का एक डिस्ट्रॉयर, डिस्ट्रॉयर एक नेवी शिप होता है, ठीक है, जिसने जल यात्रा की। जल यात्रा की कहाँ पर? तो ताइवान स्ट्रेट से होकर। देखिए ताइवान स्ट्रेट है, ये ताइवान स्ट्रेट है। स्ट्रेट का मतलब होता है जल संधि, ठीक है। जल संधि क्या करती है? दो जल क्षेत्रों को जोड़ती है। ध्यान से सुनिएगा, स्ट्रेट क्या करती है? दो जल क्षेत्रों को जोड़ती है। जैसे ईस्ट चाइना सी और साउथ चाइना सी को ताइवान स्ट्रेट जोड़ रहा है। दो लैंड को अलग करती है, दो भूमि को अलग करती है, चाइना को ताइवान से अलग करती है, तो उसको क्या कहा है? तो जल संधि। जल संधि हमेशा दो भूभागों को अलग करती है और दो जल राशियों को जोड़ने का काम करती है। ध्यान से डेफिनेशन सुनिएगा, ये डेफिनेशन पीटी में पूछ लेता है कई बार। तो हुआ क्या, जापान के डिस्ट्रॉयर यहाँ से गुजरे हैं बहुत सालों के बाद। हिस्टोरिक मूव इसलिए इसको कहा जा रहा है क्योंकि ये सीधा सीधा चीन को मैसेज था कि समुद्र जो है ये आपके, आपका ही केवल नहीं है बल्कि सभी का है। और आने वाले समय में जापान, न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया दक्षिणी चीन सागर में युद्धाभ्यास भी कंडक्ट करवाएंगे। माना जा रहा है कि जापान की जो नीति है उसमें एग्रेशन आ रहा है और ये एग्रेशन ज़रूरी है क्योंकि उसके लिए और उस जैसे तमाम जो देश हैं जिनको साउथ चाइना सी पर निर्भर रहना पड़ रहा है उनके लिए अब सर्वाइवल का समस्या बन जाएगा। अगर साउथ चाइना सी पर चीन कब्जा कर लेता है तो जापान के व्यापार सहित कई सारे चीज़ों पर प्रतिबंध लगाने की क्षमता भी हासिल हो जाएगी चीन को। इसीलिए इसको बड़ा ही हिस्टोरिक मूव माना जा रहा है। चीन इसको क्रिटिसाइज अवश्य ही करेगा, लेकिन जापान ने इसका इसलिए खंडन किया है, इस दादागिरी का खंडन किया है जापान ने, ताकि हम जवाब दे सकें कि हम कर सकते हैं ये चीज़। और न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया भी उसका साथ दे रहे हैं। दक्षिणी चीन सागर में इसको लेकर युद्धाभ्यास भी आयोजित की जाएगी। तो ज़रा हम लोग इस स्ट्रेट को देखेंगे और ताइवान के जल संधि के बारे में दो चार लाइन पढ़ लेते हैं ताकि अगर वहाँ से पूछे तो हम उसको सॉल्व कर सकें। ओके, वैसे जो डिस्ट्रॉयर शिप था उसका नाम क्या था, तो अगर नाम आपसे पूछे तो देखिए नाम क्या दिया हुआ है, साजानामी।
अब इसको जापानी में कैसे बोलते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन ये इसका नाम है, तो इसका नाम ध्यान में रखना हो तो रख लीजिएगा, वैसे नहीं पूछेगा ये। चर्चा में रहा साजानामी हाल ही में क्या था, जापान का एक डिस्ट्रॉयर शिप था जो ताइवान स्ट्रेट से गुजरा है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा छोटा सा। देखिए क्या होता है, ये स्ट्रेट क्या है। ताइवान जलडमरू मध्य संधि को जलडमरू मध्य भी कहा जाता है। ताइवान जलडमरू मध्य, जिसे फार्मोसा जलडमरू मध्य के नाम से जाता। फार्मोसा क्यों? क्योंकि ताइवान को पहले फार्मोसा द्वीप कहा जाता था। क्या कहा जाता था? फार्मोसा द्वीप कहा जाता था। वर्ल्ड हिस्ट्री आपने पढ़ा है क्या? वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ेंगे तो वहाँ पर आपको दिख जाएगा ये। ताइवान और मुख्य भूमि चीन को अलग करने वाला 180 किलोमीटर चौड़ा जलडमरू मध्य है। यह जलडमरू मध्य वर्तमान में दक्षिणी चीन सागर का हिस्सा है और उत्तर में पूर्वी चीन सागर से जुड़ता है। इसका सबसे संकरा इलाका 130 किलोमीटर मात्र चौड़ा है। संपूर्ण जलडमरू मध्य एशिया के महाद्वीपीय शेल्फ पर है। ऐतिहासिक रूप से People's Republic of China PRC और ताइवान दोनों ने एक चीन नीति का समर्थन किया है, जिसके तहत जलडमरू मध्य को एकल चीन के विशेष आर्थिक क्षेत्र का हिस्सा माना जाता है। देखिए किसको किसको जोड़ रहा है, तो ये साउथ चाइना सी है और यहाँ पर है आपका कौन सा, तो ईस्ट चाइना सी। इसको भी ध्यान रखिएगा, इन दोनों को जोड़ता है। ये ताइपेई है, यहाँ पर इसका ताइवान का कैपिटल सिटी है वो। और ये राइकू आइलैंड है, ये जापान के तहत में आता है, ये भी ध्यान रखिएगा। ये चाइना है और ये ताइवान है, इसी बीच से शिप गुजरा है किसका, तो जापान का शिप गुजरा है। और माना जा रहा है कि क्वाड के बैठक के तुरंत बाद गुजरा है, इसीलिए ये क्या है, तो कहीं ना कहीं ये वैश्विक जियोपॉलिटिकल नीति का ही हिस्सा है जापान का, जिसके तहत वो अपने हितों को संरक्षित करना चाहता है दक्षिणी चीन सागर में और ताइवान स्टेट इत्यादि के क्षेत्रों में। नेक्स्ट टॉपिक पर हम लोग चलते हैं। अगला टॉपिक देखिए क्या, अगला टॉपिक है धोलेरा चिप यूनिट के बारे में। प्रधानमंत्री जो हैं वो मिले हैं टाटा सन्स के जो चेयरमैन हैं एन एन चंद्रशेखरन और पीएसएमसी के चेयरमैन हैं Frank Hung. Taiwan based company है जिसका नाम है power chip semiconductor manufacturing corporation. ये भारत में गुजरात राज्य के धोलेरा में, गुजरात राज्य के धोलेरा में सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग प्रोजेक्ट स्थापित करने जा रहे हैं। Semiconductor manufacturing project Dholera Gujarat में पीएसएमसी और टाटा सन्स जो है, टाटा सन्स पता ही आपको, टाटा कंपनी हो गया एक तरह से। Tata sons chairman N Chandrasekaran और पीएसएमई के चेयरमैन फ्रैंक हंग जो थे प्रधानमंत्री मोदी के साथ में कल मिले हैं और उसके पश्चात ये घोषणा कर दी गई है कि धोलेरा में, धोलेरा गुजरात में सेमीकंडक्टर निर्माण को लेकर, मैन्युफैक्चरिंग को लेकर यूनिट स्थापित की जाएगी। एआई आधारित फैब लैब भी स्थापित किया जाएगा। फैब लैब तो आपको पता होगा, मैंने आपको समझाया था कि सेमीकंडक्टर के निर्माण के लिए फैब लैब की आवश्यकता पड़ती है। फैब लैब बनाना ही अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज होता है। आप इसी से समझिए कि जो सेमीकंडक्टर चिप होता है ना, जो आपके फ़ोन में भी लगा हुआ है, Snapdragon triple eight processor use करते हैं हम। एम थ्री प्रोसेसर किसमें होता है? एम एम सीरीज़ का तो ये एप्पल में होता है। उसके अलावा आई इंटेल सीरीज़ का आपके पास में होगा, लैपटॉप वगैरह में यूज़ होता है। जो भी आप इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस पर अभी आप ये वीडियो सुन रहे हैं उसमें कोई ना कोई चिप लगा होता है। अब आप अंदाज़ा लगाइए, फैब लैब इस तरह का लैब होता है जिसमें एयर को भी प्यूरीफाई किया जाता है, क्योंकि एयर के कण में अगर एक धूल बैठ जाएगा तो उससे भी क्या होगा, सेमीकंडक्टर चिप को नुकसान पहुंच जाएगा। आपके नाखून पर सेमीकंडक्टर चिप के पाँच से दस लाख छोटे छोटे सर्किट रखे जाते हैं। आपका जो अंगूठा है ना, उस अंगूठे के नाखून पर पाँच से दस लाख छोटे छोटे जो सेमीकंडक्टर चिप में लगने वाले सर्किट होते हैं वो रखे जा सकते हैं। आप उनकी सूक्ष्मता को समझिए ज़रा कि इंसान उसको बना कैसे लेता है। तो पहले तो उस तरह के लैब की हमें स्थापना करना पड़ेगा जहाँ पर इस तरह की चीज़ों का निर्माण हो, फिर उसके मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का भाई मैन्युफैक्चरिंग यूनिट का भी स्थापना धोलेरा गुजरात में किया जाएगा। तो इसको ज़रा ध्यान रखिएगा, दो कंपनियों के बीच में साझेदारी का समझौता है और इक्यानवे हज़ार करोड़ करीब में खर्चे होंगे इसको बनाने में, इक्यानवे हज़ार करोड़ के करीब में खर्चे होंगे, एक लाख से ज़्यादा जॉब क्रिएशन होगा ऐसा उम्मीद किया जा रहा है। तो कृपया इसको ध्यान रखें पीटी फैक्ट के तौर पर। नेक्स्ट टॉपिक पर हम लोग चलते हैं। देखिए क्या है अगला news, new pact to be signed between Rajasthan Madhya Pradesh for the modified river linking project. नदी जोड़ो परियोजना को लेकर पैक्ट जो साइन हुआ था उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन किया जाएगा। इसका नाम क्या है इस प्रोजेक्ट का? ई आर सी पी इसका नाम है। अब ई आर सी पी का फुल फॉर्म क्या होगा? Eastern Rajasthan canal project. Eastern Rajasthan का मतलब राजस्थान का अगर आपने मैप देखा होगा बंधुओं सही से तो आपको दिखेगा कि राजस्थान बहुत ही विशाल है। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा? ये तो जीके में बचपन में पढ़ा होगा आपने। क्षेत्रफल के दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है, वहीं जनसंख्या के दृष्टि सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश है। ये तो छोटे होंगे तभी पढ़ा होगा आपने। तो राजस्थान दो भागों में उसको बांटा कीजिए हमेशा, पूर्वी राजस्थान और पश्चिमी राजस्थान। पूर्वी राजस्थान जो है ये जल समृद्ध है और यहाँ पर खेती बहुत अच्छी होती है, बहुत उपजाऊ है यहाँ की भूमि। पश्चिमी राजस्थान जो है वो रेगिस्तान है और सूखा पड़ता है। इसको आप इस प्रकार से भी बांट सकते हैं, आरावली के पूर्व में और आरावली के पश्चिम में बांट सकते हैं। तो राजस्थान के पूर्वी इलाकों में जो थोड़ा बहुत पानी वगैरह का अभाव रहता था उसको लेकर दो राज्यों ने मिलकर एक बहुत ही अच्छा सा प्रोजेक्ट डिजाइन किया और भारत सरकार ने भी बोला था कि आपको इस पर काम करना चाहिए, जिसमें क्या था, ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट, जिसमें चंबल एक नदी बहुत ही महत्वपूर्ण बहती है और उस नदी को लेकर क्या होता है कि उसमें जल हमेशा ही रहता है और चंबल नदी के जल का सदुपयोग करना है हमें कैनाल के द्वारा, किसके द्वारा, नहरों के द्वारा, जिससे वो क्षेत्र जो जल सिंचित नहीं है, जहाँ पर जल का अभाव है, वहाँ पर जल को पहुँचाया जा सके। इसी को लेकर प्रोजेक्ट था, तो ज़रा हम लोग इसको देखेंगे ये प्रोजेक्ट क्या है, कौन-कौन सी नदियाँ इसमें इन्वॉल्व है, और जब इसमें साइन वगैरह हो जाता है तब डिटेल में जब इस पर आर्टिकल वगैरह आएंगे तो इसको भी डिस्कस कर लेंगे। अभी आपसे पीटी में ये पूछा जाएगा, दूसरे राज्य का है तो मेंस में आपसे नहीं पूछा जाएगा ये, ठीक है। देखिए ज़रा क्या है, ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट पर राजस्थान मध्य प्रदेश में सहमति बनी है। पूर्वी राजस्थान नहर परियोजना में काली सिंध, पार्वती, मेज, चाकन उपबेसिन उपलब्ध मानसून के पानी का उपयोग किया जाएगा। इसे बनास, गंभीरी, बानगंगा के पानी की कमी वाले उपबेसिन में मोड़कर चंबल बेसिन के भीतर के पानी के इंटर बेसिन ट्रांसफ़र की परिकल्पना की गई थी कि एक नदी बेसिन से हम पानी को दूसरे नदी बेसिन में भेज सकें, ताकि जल से सूखे वाले इलाके जो हैं उन इलाकों में पानी पहुंचाया जा सके। इस योजना का पूरा होने पर पूर्वी राजस्थान के तेरह जिलों को पानी और औद्योगिक पानी की उपलब्धता सुनिश्चित हो जाएगी। पीने का पानी हो जाएगा, एक तो ड्रिंकिंग के लिए हो गया और उद्योग वगैरह के उपयोग के लिए भी मिल जाएगा। राजस्थान का पूर्वी भाग उपजाऊ प्रदेश है, वो इकोनॉमिक रूप से भी डेवलप्ड क्षेत्र है, वहाँ पर खूब अच्छी खासी कृषि होती है। ध्यानपूर्वक देखिएगा राजस्थान के पूर्वी और पश्चिमी भाग को। अगर आप भारत का फिजिकल मैप देखेंगे तो पूर्वी भाग में आपको ग्रीन जैसा दिखाई देगा, वहीं पश्चिमी भाग में आपको मरुस्थल दिखाई देंगे। परियोजना में लगभग दो दशमलव आठ लाख कर हेक्टेयर क्षेत्र में सिंचाई को लेकर दृष्टिकोण रखा गया है। इससे योजना से लाभान्वित होने वाले जिलों में अलवर, ये एनसीआर में है, दौसा, जयपुर, अजमेर, टोंक, सवाई माधोपुर, बूंदी, कोटा, बारां, झालावाड़, भरतपुर, धौलपुर और करौली है। ये सारे के सारे राजस्थान के डिस्ट्रिक्ट हैं। चंबल नदी के बारे में जरा देखिए, यह भारत की सबसे कम प्रदूषित नदियों में से एक है। बहुत ही खूबसूरत नदी है, घड़ियाल के लिए भी जानी जाती है, कई सारे बांध भी बने हुए हैं इस पर। इसका उद्गम स्थल विंध्य पर्वत इंदौर मध्य प्रदेश के उत्तरी ढलान पर स्थित सिंगारी चौरी से होती है। ये भी ध्यान रखिए कहाँ से होती है। यहाँ से लगभग 346 किलोमीटर तक मध्य प्रदेश उत्तर दिशा की ओर बहती हुई राजस्थान में प्रवेश करती है। राजस्थान में इस नदी की कुल लंबाई 225 किलोमीटर है और इस राज्य के उत्तर पूर्व दिशा में बहती है, ऐसे बहती है ये। उत्तर प्रदेश में इस नदी की कुल लंबाई 32 किलोमीटर है, जो इटावा में यमुना नदी में मिल जाती है। चंबल किसकी सहायक नदी है? यमुना की। और यमुना किसकी सहायक नदी है? तो गंगा की सहायक नदी है। यह एक वर्षा आधारित नदी है जिसका बेसिन विंध्य पर्वत श्रृंखलाओं और आरावली से घिरा हुआ है। चंबल उसकी सहायक नदियां उत्तर पश्चिम मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में बहती है। मालवा क्षेत्र किसको कहा जाता है बंधुओं? तो अगर आप भारत का मैप देखेंगे तो राजस्थान और मध्य प्रदेश का डाई जंक्शन है जो इलाका, वो इलाका पूरा मालवा कहलाता है। ओके, राजस्थान में हरौती का पठार चंबल नदी के ऊपरी जलग्रहण क्षेत्र मेवाड़ मैदान के दक्षिण पूर्व में स्थित है। सहायक नदियां बनास, काली सिंध, क्षिप्रा और पार्वती आदि चंबल की सहायक नदियां हैं। चंबल नदी की मुख्य परियोजनाएं हैं गांधी सागर बांध, राणा प्रताप सागर बांध, जवाहर नगर बांध, जवाहर सागर बांध और कोटा बैराज। ये सब के सब चंबल नदी पर बनी हुई है। राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य भी है। उत्तर भारत में गंभीर रूप से लुप्तप्राय घड़ियाल, रेड क्राउन्ड रूफ कछुए, लुप्तप्राय गंगा डॉल्फिन, ये सभी के सभी यहाँ पर पाई जाती है। चंबल नदी बेसिन चौवन सौ वर्ग किलोमीटर फैला त्रिकोणीय राज्य यानी कि राजस्थान, एमपी और उत्तर प्रदेश में संरक्षित है ये। आप ज़रा ध्यान से देखिए चंबल नदी को, ये है चंबल नदी, इस प्रकार से बहती है ये, यहाँ से निकल कर इस प्रकार जाती है। इसमें अलग अलग नदियाँ आपको दिख रही हैं मिलते हुए। ये बनास नदी ऊपर से मिल रही है, सिंध, बेतवा, केन। यूपीपीएससी ने 2019 में एक बड़ा ही खतरनाक सा सवाल पूछा, उसने इन नदियों को बोला था पूरब से पश्चिम की तरफ में लगाओ। एनसीईआरटी में दिया हुआ है ये, एनसीईआरटी ज्योग्राफी में दिया हुआ है ये नदियों के नाम और उनके उत्तर से पूरब से पश्चिम का क्रम, तो याद रखना है आपको कौन कौन सी नदियाँ किस तरफ से मिल रही। बनास जो है ये ऊपर से मिल रही हैं या नीचे की तरफ से चंबल में मिल रही हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये आपका टॉपिक था और इसको ध्यान में रखिएगा। आज का न्यूज़पेपर डिस्कशन यहीं पर एंड होता है। कैसा लगा है वीडियो ज़रूर ही बताइए। थैंक यू सो मच आप सभी का।